Hello my champions, Vijay Adarsh की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। मैं पहले बता चुका हूं ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और 11th class का accounting का पूरा बेस है। इसमें से कोई भी पॉइंट अगर आप छोड़ देते हैं तो बाद में इसका भुगतान आपको भुगतना पड़ेगा, इसलिए इसमें से कोई भी टॉपिक, कोई भी पॉइंट मत छोड़ो। आप में से बहुत सारे बच्चों ने नीचे मुझे कमेंट करके बताया कि क्या टाइमिंग होनी चाहिए, क्लास रेगुलर लेनी है या कैसी लेनी है और टेस्ट का सिस्टम क्या होना चाहिए। अभी भी एक मौका और है, आप में से जिन बच्चों ने नीचे कमेंट करके नहीं बताया है, मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि रेगुलर वीडियो आनी चाहिए या नहीं, मतलब डेली वीडियो हम accounts और इको का जो वीडियो है वो डेली डेली पढ़ें। इसके अलावा मैंने पूछा था क्या टाइम होना चाहिए और टेस्ट आपके होने चाहिए तो कैसे होने चाहिए, वो मुझे बताओ पूरा का पूरा, है ना। और जो हमारी अभी पीछे जो नोट्स की प्रॉब्लम चल रही थी वो ऑलमोस्ट हमने प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रिजॉल्व कर लिया है। तो नीचे कमेंट में जा, मतलब वीडियो खत्म कर लेना, उसके बाद नीचे कमेंट में जाके अपना जो नोट्स है उसको अच्छी तरीके से आप वहां से जाके नोट डाउन कर लेना, है ना। देखिए यहाँ पे मैंने आपको जो accounting principles हैं उसके एक से लेकर ये टोटल यहाँ पे एट्थ तक का जो टॉपिक है वो क्लियर कर दिया था। आज इसके बाद के जो टॉपिक हैं उसको हम लोग क्लियर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है ड्यूअल एस्पेक्ट और ड्यूअलिटी प्रिंसिपल। आगे चल के हम लोग एक चैप्टर पढ़ेंगे जिसका नाम है rules of debit and credit. Now rules of debit and credit क्या कहता है? According to this principle every business transactions has two aspects. जी हाँ, जो बिजनेस ट्रांजैक्शन है उसके दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक डेबिट और एक क्रेडिट। मतलब दुकान पे गए, आपने बोला भैया एक पेन दे दो, उसने आपको ये साठ रुपए का पेन दिया, तो आपके जेब से साठ रुपए गए और उसके पास साठ रुपए आ गए। ये आप दोनों के नज़रों के हिसाब से हुआ, बट दुकानदार के व्यू पॉइंट से सोचें, मैं अगर दुकानदार का अकाउंटेंट हूं और मैं दुकानदार के हिसाब से सोचूं कि दुकानदार के ऊपर क्या फर्क पड़ा, तो ये जो पेन था वो चला गया और उसके पास पैसा आ गया। पेन बोले तो स्टॉक चला गया और पैसा आ गया। पेन बोले तो स्टॉक कहां से आया था, परचेज किया था, तो एक तरीके से क्या है कि ये सेल बोल सकते हो आप इसको, परचेज करी थी वो खत्म हो गया, मतलब उसने सामान लिया था, स्टॉक था उसके लिए। ये सामान कहां से आया था दुकानदार के पास, उसने खरीदा था और खरीद के थोड़ा सा एक्स्ट्रा करके बेच दिया। पचास रुपए का पेन था, साठ रुपए का आपको बेचा, दस रुपए का प्रॉफिट कमाया। दो एस्पेक्ट्स होते हैं अकाउंट में। कोई भी सामान बेचते हैं तो सामान जाता है, पैसा आता है। इसी तरीके से किसी को सैलरी देते हैं तो उससे काम करवाया तो एक तरीके से सैलरी जो है खर्चा है और जेब से कैसा, मतलब बिजनेस से पैसा चला गया। तो ये क्या होता है, ड्यूअल एस्पेक्ट होता है। फर्नीचर परचेज, फर्नीचर हमने बिजनेस में खरीदा तो फर्नीचर आ गया आपके घर में ही, टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन कुछ भी आता है, फर्नीचर आया। मान लो आपके घर में एक नया फर्नीचर आया, मान लो सपोज करो कि एक बैठक बनना है और उस बैठक में मान लो सोफे वोफे लगने हैं, तो सोफा आपके यहाँ पे परचेज करके आया, सोफा आपने खरीदा और पैसा यहाँ से चला गया, तो सोफा आ गया और पैसा चला गया। दो एस्पेक्ट्स होते हैं, ड्यूअलिटी एस्पेक्ट्स बोलते हैं, ड्यूअल एस्पेक्ट्स या ड्यूअलिटी प्रिंसिपल भी बोलते हैं। काफी इंपॉर्टेंट है, आगे चल के इसके ऊपर पूरा चैप्टर है। अगला है रिवेन्यू रिकॉग्नाइजेशन प्रिंसिपल। भाई ये वाला प्रिंसिपल पीछे वाले प्रिंसिपल से काफी इंपॉर्टेंट है, वो अलग है ये अलग है, ध्यान से समझना। According to this principle, revenue must be recognized when a transaction has been entered into and the obligation to receive the payment has been established. Sir ये क्या बोल रहा है? हाँ, ये बड़े काम की चीज है, ध्यान से समझना। ये कह रहा है जब एक ट्रांजैक्शन एंटर होगा एक और ऑब्लिगेशन जो है उस पैसे को रिसीव करने की वो एस्टैब्लिश होगी। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं, मैं अपना ही एग्जाम्पल लेता हूं, फिर यहाँ पे जो एग्जाम्पल दे रखा है उसको समझाऊंगा मैं। जैसे मान लो कई बार क्या होता है कि कोई बच्चा हमारे यहाँ इलेवेंथ क्लास में पढ़ रहा है, ठीक है, यूँ तो जैसा मैंने बताया भी पीछे काफ़ी लंबा टाइम हो गया मुझे पढ़ाते हुए, ऑलमोस्ट टोटल बीस इक्कीस साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, जिसमें ट्वेल्थ क्लास को पढ़ाते हुए ऑलमोस्ट सत्रह से अट्ठारह साल हो गए मुझे पढ़ाते हुए, जिसमें बारह साल से ज़्यादा ऑनलाइन हो गया है। तो जब मैं कभी बोलता हूँ कि मुझे ऑनलाइन इतना पढ़ाते हुए हो गया, तो बहुत सारे बच्चे जिनको आइडिया नहीं है उनको उनको समझ नहीं आता, वो कहते हैं कि सर आप ऐसे ही बोल रहे हो। वो तो मैंने प्रूफ आपको दिखाया था, क्योंकि ये जो डिजिटल नोट्स हैं वो इससे बढ़िया प्रूफ क्या हो सकता है, डेट भी दिखाई थी मैंने। चलो खैर वो एक अलग बात है। तो इतना लंबा टाइम हो गया पढ़ाते हुए, तो कई बार क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पहले से पढ़ रहे हैं, जैसे इलेवेंथ क्लास के बच्चे हैं, तो वो क्या करते हैं, मार्च में जैसे पेपर दिया और मार्च में पेपर देते ही मार्च के महीने में ही, पॉइंट टू बी नोटेड, ध्यान से समझना, मार्च के महीने में ही वो कहते हैं कि सर आगे का कोर्स दे दो। तो ऐसे कम से कम हर साल चार सौ से पाँच सौ बच्चे हमसे एडवांस में ही कोर्स ले लेते हैं। चार सौ से पाँच सौ बच्चे, जो पेड कोर्सेज की बात कर रहा हूँ, जो हमारे पेन ड्राइव या एसडी कार्ड वाले या डाउनलोड लिंक वाले कोर्स होते हैं, जो पूरा कोर्स होता है कि बच्चे को एक ही बार में दे दिया पूरा का पूरा कोर्स। अब बच्चा क्या है, उसको तीन महीने में चार महीने में खत्म करके दोबारा रिवाइज करेगा, रिवीजन सिस्टम को फॉलो करेगा जैसा हम बताते हैं, और उसके बाद उसको उसको लगता है कि अपने टाइम पे पढ़ो, मजा आता है जिस टाइम पे भी पढ़ो। तो वो पूरा का पूरा कोर्स हमसे पहले ले लेते हैं। ध्यान से समझना, हम उसको बोलते हैं आप प्री बुकिंग कर दो, उसमें हम लोग फिफ्टीन परसेंट टू ट्वेंटी परसेंट का स्पेशल डिस्काउंट देते हैं। अब पंद्रह से बीस परसेंट का स्पेशल डिस्काउंट मिलता है। पाँच सौ से छह सौ बच्चे हर साल एडवांस में इलेवंथ वाला बच्चा ट्वेल्थ का कोर्स ले लेता है। बट ध्यान से सुनना, यहाँ पे एक बात बता रहा हूं मैं, बट क्या होता है कि वो जो कोर्स है, हम बोलते हैं जो कोर्स है वो आपको पांच या छह अप्रैल से हम चालू करके देंगे। पैसे उन्होंने पहले दे दिए मार्च के महीने में, लेकिन कोर्स हम कब चालू करके देंगे? अप्रैल के महीने में। पॉइंट टू बी नोटेड, दस बारह दिन का गैप रहता है इसमें, तो प्री बुकिंग होती है उसकी। अब समझो सर्विस कब रेंडर होगी? अप्रैल के महीने में। पेमेंट कब ले ली हमने? मार्च के महीने में। सवाल ये उठता है कि जब हमने ये पेमेंट एडवांस में ले ली इसी सेशन में, अब ये थोड़ा सा ईयर बदल लेता हूं मैं, यहाँ पे ईयर चलो यहाँ पे थोड़ा एग्जाम्पल बदल लेते हैं, ये 2020 कर लेता हूँ मैं और यहाँ पे ईयर भी बदल देता हूँ। मान लो ये जो है ये 15 मार्च 2020 ले लेते हैं और ये 2021 का ईयर ले लेते हैं, तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। 2020 और 21 और अगला साल जो है वो 2021 और 22 आएगा, 2022 आएगा और ये भी 2021 ले लेते हैं। तो पहले जो मैंने एग्जाम्पल दिया उस एग्जाम्पल को समझते हैं, फिर इस वाले एग्जाम्पल को समझेंगे हम लोग। तो यहाँ पे बोला कि 15 मार्च 2020 को ही बच्चों ने कोर्स ले लिया और उसका कोर्स जो है वो 1 अप्रैल से मान लो चालू करेंगे, तो पैसे हमने एडवांस में ले लिए। पॉइंट भी नोटेड, ये सेल जो है वो मार्च की सेल नहीं मानी जाएगी, ये अप्रैल के महीने की सेल मानी जाएगी। ये कहने का मतलब यहाँ है। तो ये कहता है कि according to this principle revenue must be recognised when a transaction has been entered into and and the obligation to receive the payment has been establish. मतलब रूल के मुताबिक जब हम उनका कोर्स एक्टिवेट करके देंगे तभी हमें फीस मिलनी चाहिए, लेकिन फीस ही एडवांस में आ गया तो हम इसको मानेंगे ये जो पेमेंट है बाद में मिलनी चाहिए, मतलब ये पेमेंट बाद में मिलनी चाहिए। तो वो अगले सेशन का मतलब 2021-22 के ईयर में जो अकाउंट बनाएंगे, अभी आगे चल के पढ़ेंगे हम लोग, उसमें हम लोग इसको एंटर करते हैं, है ना। तो इस सेशन में एंटर नहीं किया जाएगा, ये यहाँ पे बताया। यहाँ एग्जाम्पल मैंने दूसरा लिया है, यहाँ पे थोड़ा एडवांस का एग्जाम्पल है कि सेल हमने यहाँ कर दिया बट पेमेंट हमें बाद में मिलेगी, तो ये एग्जाम्पल अलग है, बट जो मैंने एग्जाम्पल बताया वो दूसरा एग्जाम्पल है। अगला है वेरीफिएबल ऑब्जेक्ट कॉन्सेप्ट। ये ऑब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट ये क्या कहता है, according to this concept all transaction should be recorded in an objective manner and they should be free from personal bias. मैं मैं किसी बिजनेस का अकाउंटेंट हूँ, मुझे कोई चीज़ अच्छी लगती है तो मैं उसको अपने अकॉर्डिंग accounting करूँ, ये नहीं होना चाहिए। तो वेरीफिएबल ऑब्जेक्टिव कॉन्सेप्ट ये कहता है कि कोई भी बिजनेस का जो ट्रांजैक्शन है वो अपने मतलब पे, अपने मतलब के हिसाब से नहीं होना चाहिए। जो accounting के रूल्स हैं, जो ICAI the Institute of Chartered Accountant of India ने जो रूल्स बनाए हैं, उस रूल्स के अकॉर्डिंग आपको उस रूल्स के अकॉर्डिंग आपको ये accounting करनी है। इस चीज़ का ध्यान रखना। मतलब कोई बोले कि इसको मैनिपुलेट कर दो, वो नहीं होगा। ऑनर बोले नहीं इसको ऐसे नहीं ऐसे करो, गलत होगा, है ना। तो जो तरीका है, जो accounting हमको कहता है, हमें उस अकॉर्डिंग, उसके अकॉर्डिंग हमें करना है। और नाउ इसमें एक चीज़ बताया यहाँ पे, it implies that all accounting transactions should be supported by documentary evidence और वाउचर्स। जैसे कई बार क्या होता है, कभी कभी बिजनेस में क्या करते हैं, डमी वाउच, डमी खर्चे डालने लग जाते हैं।
डमी खर्चे डालना बिल्कुल कानून के खिलाफ है, accounting सिस्टम के बिल्कुल खिलाफ है। अगर आपने मान लो कोई खर्चा किया तो उसका वाउचर प्रिपेयर हो या आपके पास बिल होना चाहिए। अभी पढ़ेंगे आगे चल के वाउचर्स क्या होते हैं, आ, ये कैश मेमो क्या होते हैं, सब पढ़ेंगे। तो वाउचर होनी चाहिए या जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है उसके बिहाफ पे डेटा को रिकॉर्ड करना है। आप मुंह से कुछ भी कि मैंने तो इतना पैसा खर्च किया, ऐसा नहीं होना चाहिए, समझ गए। तो these supporting documents include cash memo, invoice, bill. सामान खरीदते हो ना कई बार आप अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से कुछ सामान मंगवाते हो, बिल आता है ना, ऐसी पास की दुकान से आपने <clears throat> कोई चीज़ खरीदा, मान लो नया फ़ोन खरीदा तो बिल आया या बिल दिया, वो एविडेंस होता है। बिजनेस में भी कोई भी ट्रांजेक्शन जब हम करते हैं तो उसके एविडेंस के बेसिस पे रिकॉर्ड होने चाहिए। आ, यहाँ पे आ, कुछ बच्चे कहते हैं सर लास्ट के जो दो हैं, तो ये जो लास्ट के दो हैं जनरली क्या होता है, रिवेन्यू रिकॉग्निशन और वेरीफाइबल ऑब्जेक्ट, ये तो बता ही दिया मैंने आपको। पहले मैं सोच रहा था कि बताऊं या नहीं बताऊं, बट ये बता दिया मैंने, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। और एग्जाम में जितने भी कॉन्सेप्ट्स बताए हैं, accounting principles बताए, इसमें से एग्जाम में कई बार आता है, तो अच्छी तरीके से डियर पढ़ना ताकि इसमें किसी भी तरीके की कोई भी कमी ना छोड़ो, समझ गए। वापस याद दिला दूं, नीचे कमेंट में आप में से अभी जो बच्चे छूट गए हैं जिन्होंने पहले कमेंट नहीं किया है, वो कमेंट करके बताओ कि क्या ये accounts और इको की क्लास डेली होनी चाहिए। दूसरी बात, मुझे ये बताओ कि टाइमिंग क्या होनी चाहिए वीडियो अपलोड होने की, मतलब जिस समय आप पूरा फ्री हो और अच्छे से पढ़ सको। और तीसरी बात कि टेस्ट हो तो किस तरीके से होने चाहिए। अगर आपने अब तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर ज्वाइन कर लो, क्योंकि उसमें काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट जो अपडेट्स हैं वो हम लोग पुटअप करते हैं और बहुत जल्दी उसमें एमसीक्यू सीरीज़ हम लोग चालू करेंगे, तो आप उसमें हो सकते हो, मतलब छूट ना जाए इसलिए बता रहा हूँ। वीडियो कैसी लग रही है मुझे ज़रूर बताओ, पढ़ाना कैसा लग रहा है ये ज़रूर बताओ। मेरे पढ़ाने में ऐसी क्या अच्छी चीज़ लगती है जो शायद आ, आप एक्सपेक्ट करते हो और आपको बहुत अच्छा लगता है, नीचे कमेंट करके बताओगे डियर, तो मैं अपने आप को और अच्छी तरीके से समझ पाऊंगा पढ़ाने के मामले में। और कोई ऐसी चीज़ जो आपको लगता है और इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, लेट मी नो, ताकि मैं उसको इंप्रूव कर पाऊँ, है ना। चलिए मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में, बट मुझे नीचे बता दो मज़ा आ गया, गुड। मिलेंगे नेक्स्ट में, तब तक के लिए all the best, take care, जय हिंद, जय भारत।